देखिए भाई, अगर आप एक ऐसे बैंक के अंदर अकाउंट को ओपन करना चाहते हैं जहां पर इंस्टेंट ही आपका अकाउंट ओपन हो जाए, अकाउंट ओपन करने के बाद में आपको अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड और ब्रांच एड्रेस देखने को मिल जाए, साथ ही उसकी मोबाइल बैंकिंग को चालू कर सको और वहीं पर आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड भी देखने को मिल जाए, जिससे आप गूगल पे, फ़ोनपे, पेटीएम जैसे एप्लीकेशंस को भी बहुत आसानी के साथ में आप यूज़ कर पाएँ। साथ ही साथ वो सारी डिजिटल सर्विसेज भी हमको मिल जाए और वहाँ पर हमें लिमिट ना देखने को मिले, मतलब जितना भी पैसा हम चाहें डिपॉजिट कर सकते हैं और जितना भी पैसा चाहें हम ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो दोस्तों इस केस में आप yes bank में अपना एक सेविंग अकाउंट घर बैठे मोबाइल फ़ोन के थ्रू ओपन कर सकते हैं। Yes bank में कैसे आपको अकाउंट ओपन करना है इसका लाइव प्रोसेस आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएगा। दूसरी बात कि yes bank के अंदर जो हम भाई अकाउंट ओपन करने वाले हैं वो है सेविंग अकाउंट प्रो। अब इस अकाउंट के अंदर आपको video kyc की फैसिलिटी मिल जाती है, यानी कि घर बैठे अकाउंट ओपन हो जाएगा, ब्रांच में जाना नहीं पड़ेगा। अकाउंट ओपन करने के बाद में अकाउंट की पूरी इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिल जाएगी। साथ ही दोस्तों यहाँ पर इसकी मोबाइल बैंकिंग, इंटरनेट बैंकिंग और यूपीआई बैंकिंग, व्हाट्सएप बैंकिंग भी दोस्तों आप यूज़ कर पाओगे। और वहीं पर दोस्तों वर्चुअल डेबिट कार्ड भी देखने को मिल जाएगा, जिसे यूपीआई जैसे एप्लीकेशंस को भी आप यूज़ कर पाओगे। अकाउंट ओपन करने के बाद में जैसे दोस्तों आप video kyc को सक्सेसफुल कंप्लीट कर लेते हैं, इसकी वेलकम किट आपके घर पर सेंड कर दिया जाएगा, जहां पर आपको डेबिट कार्ड और चेकबुक भी देखने को मिल जाएगा। अब इस केस में दोस्तों अगर आपको एक बेस्ट सेविंग अकाउंट ओपन करना है तो आप yes bank के अंदर अकाउंट ओपन कर सकते हो। इसका पूरा लाइव प्रोसेस आपको इस वीडियो के अंदर देखने को मिल जाएगा। वीडियो दोस्तों काफ़ी यूजफुल है, वीडियो को हो सके तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए फिर हम इस कमाल की वीडियो को शुरू कर लेते हैं। अगर दोस्तों आप एक बेस्ट सेविंग अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो yes bank के अंदर दोस्तों अकाउंट ओपन कर सकते हो। अकाउंट ओपन करने का हम आपको पूरा प्रोसेस बताने वाले हैं, ठीक है। अकाउंट ओपन करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर दोस्तों आप क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप इस पेज पर आ जाएंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर ओपन सेविंग अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि जिस मोबाइल नंबर से आपको bank account open करना है वो मोबाइल नंबर इस बॉक्स में आप टाइप करेंगे। इसके बाद में यहाँ पर एक और ऑप्शन ओपन हो जाएगा। अब ये वाला कैप्चा आप इस बॉक्स में टाइप करेंगे और पेज आपका रिडायरेक्ट हो जाएगा। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो ओटीपी दोस्तों आप यहाँ पर टाइप करेंगे, पेज आपका रिडायरेक्ट हो जाएगा। इसके बाद में दोस्तों जो भी आप अपने bank account से ईमेल आईडी को लिंक करना चाहते हो वो वाली ईमेल आईडी इस कॉलम में टाइप करेंगे और वेरीफाई ईमेल के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आपकी ईमेल आईडी पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो ओटीपी दोस्तों आप यहाँ पर इस बॉक्स में टाइप करेंगे, पेज आपका रिडायरेक्ट हो जाएगा। इसके बाद में दोस्तों देखेंगे इंटर आधार नंबर का ऑप्शन आ जाएगा, तो इस बॉक्स में आप अपने आधार नंबर को टाइप करेंगे और इस बॉक्स पर चेकआउट करेंगे और यहाँ पर वेरीफाई के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब आपके आधार कार्ड से जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो ओटीपी दोस्तों आप यहाँ पर टाइप करेंगे और पेज आपका रिडायरेक्ट हो जाएगा। इसके बाद में दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर पैन नंबर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप अपना पैन नंबर टाइप करेंगे। इसके बाद में दोस्तों देख सकते हैं कि बैंक की तरफ से डिक्लेरेशन आपको देखने को मिल जाएंगी। तो आपको इस बॉक्स पर चेकआउट कर देना है और इस बॉक्स पर भी आपको चेकआउट कर देना है। इसके बाद में दोस्तों देख सकते हैं आप नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक करेंगे। आपके सामने कुछ इस तरीके से यहाँ पर KYC टाइप के अंदर फुल KYC आपको मिल जाएगा। आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन देखने को मिलते हैं। तो yes bank के अंदर जो सबसे आपको बेस्ट अकाउंट देखने को मिलता है वो दोस्तों देख सकते हैं एस प्रोस्पेरिटी का ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ पर दोस्तों क्लिक करेंगे। इसके अंतर्गत दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पर ये वाला आपको अकाउंट देखने को मिलता है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्या है, प्रोसीड के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अब इसके अंतर्गत दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको दो अकाउंट मिलता है। पहला मिलता है सेविंग अकाउंट प्रो और दूसरा मिलता है सेविंग अकाउंट प्रो प्लस। तो हम यहीं पर दोस्तों यही कहना चाहेंगे कि आप यहाँ पर सेविंग अकाउंट प्रो ओपन करें, क्योंकि अगर आप यहाँ पर प्रो प्लस वाला अकाउंट ओपन करते हैं तो यहाँ पर पच्चीस हज़ार रुपये अकाउंट के अंदर पैसे को मेंटेन करके रखना होगा। तो यहाँ पर दोस्तों सेविंग अकाउंट प्रो के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों इस अकाउंट के अंतर्गत आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दस हज़ार रुपये अकाउंट के अंदर मेंटेन करके रखना होगा। लेकिन दोस्तों इसी हिसाब से सारी सर्विसेज भी आपको प्रोवाइड कराती है। जैसे दोस्तों अगर आप ये अकाउंट ओपन करते हैं तो फ्री वीज़ा प्लेटिनियम का वर्चुअल डेबिट कार्ड दोस्तों देखने को मिल जाएगा। साथ ही दोस्तों डोमेस्टिक और ई कॉमर्स की लिमिट आपको पचास हज़ार रुपये की देखने को मिल जाएगी और इसके बैंक के थ्रू, इसके एटीएम के थ्रू आप जो है अनलिमिटेड ट्रांजेक्शन भी कर पाओगे। साथ ही इंस्टेंट ही दोस्तों ऑनलाइन इसकी सारी सर्विस को यूज़ कर पाओगे। जैसे दोस्तों इसकी mobile banking unlimited free use कर पाओगे और यहीं पर आप I M P S, N F T, R T G S payment कर पाओगे। साथ ही दोस्तों देख सकते हैं यूपीआई ट्रांजैक्शन भी आप कर पाओगे और यहाँ पर इसकी व्हाट्सअप बैंकिंग भी दोस्तों आप यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपको इस अकाउंट को ओपन करना है तो आप देख सकते हैं कि प्रोसीड के बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपके सामने एक नोटिफिकेशन आ जाएगा कि भैया इस अकाउंट के अंदर आपको दस हज़ार रुपये ही मेंटेन करके रखना है। ठीक है, तो अगर भाई आपको अकाउंट ओपन करना है तो आप ओके के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। सो इसके बाद में दोस्तों देखेंगे कि yes bank की तरफ से जो हमने अभी आधार KYC को किया है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर हमारा नाम, एड्रेस वगैरह सब कुछ आ जाएगा, फोटो भी आ जाएगा। साथ ही यहाँ पर एड्रेस भी देखने को मिल जाएगा। देख सकते हैं कि एड्रेस भी आपके सामने मिल जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ भी नहीं फिल करना है, आप सीधे नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक करेंगे। आपके सामने इस तरीके से देख सकते हैं कि चूज रिलेशनशिप का ऑप्शन मिल जाएगा। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर पिताजी का नाम आ जाएगा, माताजी का नाम इस कॉलम में टाइप करेंगे और आपके डेबिट कार्ड पर कौन सा नाम चाहिए वो यहाँ पर आ जाएगा। और चाहो तो उससे भाई आप बदल भी सकते हो। ठीक है, यहाँ पर आप अपना प्लेस ऑफ बर्थ टाइप करेंगे। अगर कोई रेजिडेंट आपके पास नंबर है तो वो आप यहाँ पर टाइप करेंगे। साथ ही दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि परमानेंट और कम्युनिकेशन एड्रेस, अगर आपका आधार वाला ही एड्रेस है तो आपका इस बॉक्स पर चेकआउट रहेगा और एड्रेस को आपको फिल नहीं करना पड़ेगा। अगर कोई दूसरा एड्रेस है आपके पास तो पेज को ऊपर को स्क्रॉल डाउन करेंगे, देख सकते हैं वो एड्रेस आ गया है।
अगर आपके पास कोई दूसरा एड्रेस है तो आपको यहाँ पर फिल कर देना होगा और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं आपको अनटिक कर देना होगा। अब इसके बाद में दोस्तों देख सकते हैं कि आपका ये वाला एड्रेस आ जाएगा। अब यहाँ पर नीचे आपसे पूछा जाएगा कि कितने भैया सालों से यहाँ पर रह रहे हो, वो आपको यहाँ पर टाइप कर देना है और यहाँ पर मंथ में आपको टाइप कर देना है। इसके बाद में नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक करेंगे। अब इसके बाद में दोस्तों देख सकते हैं कुछ इस तरीके से नॉमिनी डिटेल्स का ऑप्शन मिल जाएगा भैया कि आपको bank account के अंदर नॉमिनी को ऐड करना है, तो जिसकी दोस्तों आपको नॉमिनी ऐड करना है उनका नाम टाइप करेंगे, जिनका अकाउंट ओपन करें उनसे रिलेशन क्या है वो यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करेंगे। अब जिनका अकाउंट ओपन कर रहे हैं उनका और नॉमिनी का रिलेशन क्या है, अगर दोस्तों नॉमिनी का एड्रेस और जिनका अकाउंट को ओपन कर रहे हैं उनका एड्रेस सेम है तो आप परमानेंट एड्रेस के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और एड्रेस आपका फिल हो जाएगा। अगर कोई दोस्तों दूसरा एड्रेस है नॉमिनी का तो इसके लिए दोस्तों देख सकते हैं आप यहाँ पर अदर्स के ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं address line one, address line two में एड्रेस को फिल करेंगे। साथ ही दोस्तों यहाँ पर लैंडमार्क टाइप करेंगे, पिन कोड टाइप करेंगे, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे, स्टेट सेलेक्ट करेंगे, सिटी सेलेक्ट करेंगे और कंट्री को सिलेक्ट करेंगे। अगर दोस्तों वही एड्रेस है बॉक्स पर परमानेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, एड्रेस ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। और अगर दोस्तों आप अकाउंट के अंदर नॉमिनी को ऐड नहीं करना चाहते हैं तो नो के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद में दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर please select your home branch का ऑप्शन आ जाएगा कि किस ब्रांच के अंदर आपको अकाउंट ओपन करना है, तो वो ब्रांच दोस्तों यहाँ पर क्लिक करके सेलेक्ट कर लेंगे। देन इसके बाद में दोस्तों देखेंगे कि हमने जो सी ब्रांच को सेलेक्ट किया है जहाँ पर हमें अकाउंट ओपन करना है उसका एड्रेस, आईएफएससी कोड और ब्रांच कोड भी देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पर नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद में दोस्तों देख सकते हैं कि प्रोफाइल डिटेल्स का सेक्शन मिल जाएगा। मैरिटल स्टेटस के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आप मैरिड हैं या फिर दोस्तों अनमैरिड हैं वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। रेजिडेंट टाइप सेलेक्ट करेंगे। क्वालिफिकेशन के ऑप्शन पर क्लिक करके आप कितना पढ़े हैं वो क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करेंगे। आप काम क्या करते हैं वो ऑक्यूपेशन के ऑप्शन पर क्लिक करके सेलेक्ट करेंगे। आपका जो यहाँ पर फंड वगैरह आता है वो कहाँ से आता है, सोर्स ऑफ फंड का ऑप्शन मिल जाएगा, सेलेक्ट करेंगे। इसी तरीके से एनुअल इनकम आप सालाना में कितने पैसे कमा लेते हैं वो सेलेक्ट करेंगे और इसके बाद में नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों अभी तक जो हमने अकाउंट ओपन करने के लिए पूरे एड्रेस को फुल्ली फिल किया है, पूरे फॉर्म को ओपन फिल किया है, वो यहाँ पर आपके सामने डिस्प्ले हो जाएगा। तो यहाँ पर इसे स्क्रॉल डाउन करके एक बार आपको चेकआउट कर लेना है। अगर अभी भी दोस्तों आपने कहीं भी कुछ भी गलत फिल किया है तो यहाँ पर एडिट के ऑप्शन पर क्लिक करके अभी सही कर सकते हैं और इसके बाद में फाइनली नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे। बैंक की तरफ से टर्म्स एंड कंडीशंस देखने को मिल जाएंगी, तो इन्हें दोस्तों आप रीड कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं। थोड़ा सा पेज को आप ऊपर को स्क्रॉल डाउन करेंगे और इस बॉक्स पर चेकआउट करेंगे और नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं एक बार आपका ऑथेंटिकेशन किया जाएगा तो आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी सेंड किया जाएगा। अब वो ओटीपी दोस्तों आपको इस बॉक्स में आपको टाइप कर देना हो, पेज आपका रीडायरेक्ट हो जाएगा। सो दोस्तों आप इसके बाद में देखेंगे कि यहाँ पर आपका सक्सेसफुल अकाउंट ओपन हो जाएगा। जैसा कि दोस्तों आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कंग्रेचुलेशंस का मैसेज में मिल जाएगा।
साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको ट्रैकिंग नंबर, कस्टमर आईडी और अकाउंट नंबर भी मिल जाएगा और ब्रांच का एड्रेस भी मिल जाएगा जिस ब्रांच के अंदर आपने अकाउंट को ओपन किया हुआ है। इसके बाद में दोस्तों अब आपको यहाँ पर फुल KYC को भी कंप्लीट करना होगा। इसके लिए देख सकते हैं कि ज्वाइन फॉर video kyc now के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और इसकी video kyc को कंप्लीट कर लेंगे और यहाँ पर बिना video kyc के दोस्तों अकाउंट की पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाती है। सो अभी दोस्तों आपने देख लिया कि yes bank के अंदर एक सक्सेसफुल अकाउंट घर बैठे हम कैसे ओपन कर सकते हैं और हमको ब्रांच भी जाना नहीं पड़ा है। अब यहाँ पर बता दें कि yes bank के अंदर भाई zero balance account तो नहीं मिलता है। अगर आपको zero balance account open करना है तो एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक या फिर Kotak bank account की तरफ जा सकते हो। वहाँ पर टोटली आपको zero balance account मिल जाता है। अकाउंट ओपन करना है तो उन वीडियोज़ के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और डायरेक्ट आपका वहीं से अकाउंट ओपन हो जाएगा। अगर आपको इस वीडियो में जानकारी सही लगी है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और मन में कोई भी डाउट है comment करके पूछ सकते हो। तो फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।